नमस्कार साथियों, मैं नरेंद्र सिंह गौड़ UPNISHAD CLASSES KOTA में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे राजस्थान की नदियों से संबंधित वन लाइनर क्वेश्चन के संबंध में। और दोस्तों ये जो प्रश्न रहेंगे, इन प्रश्नों का जो आधार रहेगा वो रहेगा REET mains teacher grade third exam, जो कि दोस्तों फरवरी में प्रस्तावित है। और दोस्तों ये जो प्रश्न है राजस्थान की सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए अन्य परीक्षाओं के जो परीक्षार्थी हैं, अभ्यर्थी हैं, वह भी इन प्रश्नों का लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम पहले प्रश्न के साथ। यहाँ पर हमारा जो पहला प्रश्न है, राजस्थान में समस्त भारत के सतही जल का लगभग कितना प्रतिशत भाग उपलब्ध है? तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1.16%, यानी 1.16% भाग यहाँ पर राजस्थान में उपलब्ध है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के भूमिगत जल का राजस्थान में कितना प्रतिशत उपलब्ध है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1.69%। कितना आंसर हो जाएगा? 1.69% इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला हम देख लेते हैं दोस्तों, राजस्थान में कुल नदी बेसिन की संख्या कितनी है? तो दोस्तों राजस्थान में कुल नदी बेसिन की जो संख्या है वो है 14। कितनी है दोस्तों? 14 यहाँ पर हमें आंसर इसका हो जाता है। चौथा प्रश्न है, कोटा और बारां की सीमा बनाकर बहने वाली नदी कौन सी है? तो दोस्तों कोटा और बारां की सीमा बनाकर बहने वाली जो नदी है उसका नाम है काली सिंध। क्या नाम है? काली सिंध। अगला प्रश्न है, माही नदी का सर्वाधिक जल संग्रहण क्षेत्र किस जिले में है? तो दोस्तों माही नदी का जो सर्वाधिक जल ग्रहण क्षेत्र है वो बांसवाड़ा जिले में है। छठवां प्रश्न है, जवाई नदी पर जवाई बांध किस स्थान पर बना हुआ है? दोस्तों तो ये बना हुआ है सुमेरपुर पाली में। कहाँ पर बना हुआ है? सुमेरपुर पाली में जवाई बांध बना हुआ है। सातवां प्रश्न है, राजस्थान में मिट्टी का अवनालिका अपरदन किस नदी से सर्वाधिक होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा चंबल नदी से अवनालिका अपरदन सर्वाधिक होता है। आठवां प्रश्न है, अजमेर की फॉय सागर झील में किस नदी का जल आता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बांडी नदी का जल। किस नदी का जल आता है दोस्तों? बांडी नदी का जल। नौवां प्रश्न है, किस संभाग में सर्वाधिक नदियां हैं? तो कोटा संभाग में सर्वाधिक नदियां हैं। इसी प्रकार से हमारा अगला प्रश्न होता है कि किस जिले में सर्वाधिक नदियां हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा चित्तौड़गढ़ जिले में। संभाग का प्रश्न पूछा जाए तो कोटा आंसर आएगा और जिला पूछा जाए तो चित्तौड़गढ़ जिला आएगा। ग्यारहवां प्रश्न यहाँ पर आ जाता है, चंबल नदी के प्रवाह क्षेत्र में आने वाले जिलों का क्रम है। तो जो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है राजस्थान की चंबल, तो इसे चंबल नदी के प्रवाह क्षेत्र में जो जिले आते हैं उनका क्रम से पूछा जा सकता है। तो क्रम को इस प्रकार हम याद रख सकते हैं। देखिए दोस्तों क्रम इस प्रकार से: चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर। धौलपुर के बाद ये आगे निकल जाती है, राजस्थान को क्रॉस करके यूपी में चली जाती है। तो कहाँ प्रवेश करती है? चित्तौड़, एमपी से निकलती है, चित्तौड़ में प्रवेश करती है और धौलपुर में जाकर इसका अंत होता है और ये चल जाती है यूपी में आगे।
ठीक है दोस्तों, आगे बात कर लेते हैं बारहवें प्रश्न का। बारहवें प्रश्न है यहाँ पर, आयड़ नदी को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बेड़च नदी। क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर बेड़च नदी इसका आंसर हो जाएगा। तेरहवां प्रश्न है, कामधेनु किस नदी को कहा जाता है? तो दोस्तों कामधेनु कहा जाता है चंबल नदी को। किसे कहा जाता है? चंबल नदी को। चौदहवां प्रश्न है, राजस्थान में वाटर सफारी से संबंधित नदी कौन सी है? तो वाटर सफारी से संबंधित नदी का आंसर भी क्या हो जाएगा हमारा? चंबल नदी इसका आंसर हो जाएगा। पंद्रहवां प्रश्न है, कौन सी नदी डूंगरपुर और बांसवाड़ा के मध्य सीमा बनाती हुई बहती है? दोस्तों तो डूंगरपुर और बांसवाड़ा की जो सीमा बनाती हुई बहती है, इन दोनों के मध्य जो बहती है उस नदी का नाम है माही नदी। क्या नाम है दोस्तों? माही नदी है। कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली नदी कौन सी है? तो दोस्तों कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली या दो बार काटने वाली जो नदी है उसका नाम है माही नदी। कौन सी नदी है दोस्तों? माही नदी। सत्रहवां प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान में अंतःप्रवाही क्षेत्र की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो अंतःप्रवाही क्षेत्र की जो सबसे बड़ी नदी है वो घग्गर नदी है। यानी प्रश्न पूछ रहा है कि राजस्थान की जो आंतरिक नदियां हैं जो न बंगाल की खाड़ी में जाती है न अरब सागर में जाती है, तो नदी वो कौन सी है? तो है घग्गर नदी, अंतःप्रवाही क्षेत्र की सबसे बड़ी नदी है। ठीक है दोस्तों, अठारहवां प्रश्न यहाँ पर देख लेते हैं। अठारहवां प्रश्न है, कौन सी नदी एक गार्ज में से होकर गुजरती है? तो दोस्तों गार्ज से होकर गुजरने वाली नदी का नाम है चंबल नदी। क्या आंसर है हमारा? चंबल नदी। उन्नीसवां प्रश्न है, राजस्थान में किस नदी को रुंडित सरिता कहा जाता है? तो दोस्तों राजस्थान में बाणगंगा नदी को रुंडित सरिता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रुंडित सरिता कहा जाता है। किस नदी को स्थानीय भाषा में मसूरदी नदी भी कहा जाता है? दोस्तों तो इसका जो आंसर हो जाएगा कांकनी नदी। कौन सी नदी? कांकनी नदी को भी स्थानीय भाषा में मसूरदी नदी कहा जाता है। इक्कीसवां प्रश्न है, किस नदी के प्रवाह क्षेत्र को छप्पन का मैदान कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा माही नदी के प्रवाह क्षेत्र को छप्पन का मैदान कहा जाता है। बाईसवां प्रश्न है, अधिशेष जल की सर्वाधिक मात्रा राज्य के किस जिले किस भाग में विद्यमान रहती है? तो दोस्तों राजस्थान का जो दक्षिणी भाग होता है वहाँ पर अधिशेष जल की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है, अर्थात जो आवश्यकता से अधिक जल बच जाता है, आवश्यकता के उपरांत जो जल बच जाता है वह अधिशेष कहलाता है। तो ऐसा जो जल होता है वो कहाँ पर ज़्यादा पाया जाता है? तो दक्षिणी भाग में, राजस्थान के दक्षिणी भाग में अधिशेष जल पाया जाता है। तेईसवां जो प्रश्न है वो है, किस नदी पर प्रसिद्ध भीमलत जलप्रपात बना हुआ है? दोस्तों तो अभी मांगले नदी जो बूंदी में स्थित है इस पर भीमलत जलप्रपात बना हुआ है। चौबीसवां प्रश्न है, किस नदी को अपने उद्गम स्थान पर साबरमती के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों लूनी नदी को अपने उद्गम स्थान पर साबरमती के नाम से जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, आगे हम पच्चीसवें प्रश्न की बात कर लें। किस नदी को वागड़ की कांठल, वागड़ व कांठल की गंगा कहा जाता है? प्रश्न है, किस नदी को वागड़ व कांठल की गंगा कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा माही नदी। क्या हो जाएगा दोस्तों? माही नदी। माही नदी को वागड़ या कांठल की गंगा कहा जाता है। यहाँ पर एक नोट देख लेते हैं, माही नदी को दक्षिण राजस्थान की स्वर्ण रेखा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा भी कहा जाता है। छब्बीसवां प्रश्न है, राजस्थान के लगभग कितने प्रतिशत क्षेत्र में आंतरिक जल प्रवाह प्रणाली विद्यमान है? तो दोस्तों राजस्थान के लगभग 60 प्रतिशत क्षेत्र पर आंतरिक जल प्रवाह प्रणाली विद्यमान है। ठीक है दोस्तों, सत्ताईसवां प्रश्न यहाँ पर हम देख लेते हैं। भीलवाड़ा का मेजा बांध किस नदी पर बना हुआ है दोस्तों? तो भीलवाड़ा का मेजा बांध बना हुआ है कोठारी नदी पर। कहाँ बना हुआ है दोस्तों? कोठारी नदी पर ये बांध बना हुआ है। बारां जिले के शेरगढ़ अभयारण्य में कौन सी नदी बहती है दोस्तों? तो हमारा आंसर हो जाएगा परवन नदी। क्या आंसर हो जाएगा? परवन नदी। उनतीसवां प्रश्न है, राजस्थान में किस नदी पर सर्वाधिक बांध बनाए गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा चंबल नदी। चंबल नदी पर सर्वाधिक बांध बनाए गए हैं राजस्थान में। तीसवां प्रश्न है, राजस्थान की किस नदी का बहाव क्षेत्र तोरावाटी कहलाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कांतली नदी। क्या आंसर हो जाएगा? कांतली नदी। इकतीसवां प्रश्न है, बीसलपुर बांध में पानी की आवक बढ़ाने हेतु कौन सी परियोजना तैयार की गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ब्राह्मणी बनास परियोजना। कौन सी परियोजना तैयार की गई है? ब्राह्मणी बनास परियोजना तैयार की गई है। आगे बात कर लेते हैं बत्तीसवें प्रश्न की। बत्तीसवां प्रश्न है, बजाज सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा माही नदी पर बजाज सागर बांध बनाया गया है। तैंतीसवां प्रश्न है, फॉय सागर झील में किस नदी का पानी आता है? दोस्तों तो बांडी नदी का पानी फॉय सागर झील में आता है। चौंतीसवां प्रश्न है, उदय सागर झील में किस नदी का जल आता है? तो दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा आयड़ नदी का जल, आयड़ नदी का जल उदय सागर झील में आता है। पैंतीसवां प्रश्न है, डूंगरपुर का देव सोमनाथ मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सोम नदी के किनारे। छत्तीसवां प्रश्न है, कौन सी नदी मृत नदी के नाम से विख्यात है? तो हमारा आंसर हो जाएगा घग्गर नदी मृत नदी के नाम से विख्यात है। सैंतीसवां प्रश्न है, कौन सी नदी वर्षा ऋतु में अपनी विनाश लीला के लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों विनाश लीला की जो प्रसिद्ध है वर्षा ऋतु में उसका नाम है साबी नदी। कौन सी नदी? साबी नदी। अड़तीसवां प्रश्न है, किस नदी के पाट को स्थानीय भाषा में नाली के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा घग्गर नदी। उनतालीसवां प्रश्न है, राजस्थान में किस नदी का अपवाह क्षेत्र सबसे बड़ा है? तो दोस्तों राजस्थान में चंबल नदी का अपवाह क्षेत्र सबसे बड़ा है। अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाली राजस्थान की एकमात्र नदी कौन सी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चंबल नदी। दोस्तों चंबल नदी राजस्थान के मध्य प्रदेश के बीच, राजस्थान व मध्य प्रदेश के बीच दो सौ बावन किलोमीटर की सीमा बनाती है। कितनी सीमा बनाती है? दो सौ बावन किलोमीटर की सीमा बनाती है। इकतालीसवां प्रश्न है, आदिवासियों की गंगा किस नदी को कहा जाता है? दोस्तों तो आदिवासियों की गंगा कहा जाता है माही नदी को। किसे कहा जाता है? माही नदी को। बयालीसवां प्रश्न है, अर्जुन की गंगा किसे कहा जाता है, किस नदी को कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बाणगंगा नदी को। तियालीसवां प्रश्न है, वह नदी जो राजस्थान में दक्षिण से प्रवेश करने की करने के उपरांत पश्चिम की ओर बहती हुई पुनः दक्षिण की ओर मुड़ जाती है, तो ऐसी नदी कौन सी है? तो उस नदी का नाम है माही नदी। राजस्थान की कौन सी नदी यमुना में मिलती है? दोस्तों तो राजस्थान की जो बाणगंगा नदी है वो यमुना में मिलती है। पैंतालीस प्रश्न यहाँ पर देख लेते हैं। तो पैंतालीसवां प्रश्न है, मानसी, वाकल और सोम नदी किस वन्य जीव अभयारण्य से गुजरती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फुलवारी की नाल वन्यजीव अभयारण्य, जो कहाँ पर स्थित है? उदयपुर जिले में स्थित है। छियालीसवां प्रश्न है, लूनी नदी में दाईं ओर से मिलने वाली एकमात्र नदी कौन सी है? तो दोस्तों लूनी नदी में दाईं ओर से मिलने वाली एकमात्र नदी का नाम है वो है जोजड़ी नदी। कौन सी नदी दोस्तों? जोजड़ी नदी, जो कि एकमात्र नदी नदी है जो कि दाईं ओर से मिलती है। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर पूरे हमने छियालीस प्रश्न देख लिए हैं और छियालीस बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हमारे यहाँ पर नदियों से संबंधित बन जाते हैं। दोस्तों हमने पूरा प्रयास किया है कि आपको अच्छे से अच्छे लेवल के प्रश्न यहाँ पर दिए जाएँ, जो कि हमारी परीक्षाओं में हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो और हमारी इन्हीं प्रश्नों में से हमारे प्रश्न बैठ जाएँ और हमारा जो सिलेक्शन है उसके लिए ये सारे प्रश्न हमारी हेल्प करें। तो दोस्तों हमारा पूरा प्रयास रहा है और हम पूरा कोशिश करेंगे इस प्रकार के प्रश्न आगे की वीडियो में आपके लिए लाते रहें। दोस्तों यदि ये वाला वीडियो आपको अच्छा लगा, ये वाले क्वेश्चंस आपको स्टैंडर्ड लगे और सही लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और और भी लोगों को इसके बारे में बताइए ताकि हमारा चैनल और आप हम सबकी ग्रोथ म्यूचुअल ग्रोथ हो सके। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। इसी प्रकार से हम बहुत ही अच्छी क्वेश्चन लेके आएंगे। कम समय में हम आपको ज़्यादा प्रश्न देने का प्रयास करेंगे। ठीक है दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।